बड़ी बात क्या हो सकती है? अगले कॉलर के पाथ चलते हैं. जहिन, बोलिये. जहिन, क्या कहेंगे? आई कहांगा जो विदेशी पढ़ाई का असर है अपने संस्कार बूलते जा रहे हैं. बिल्कुल? जाहिन आए ये जो विदेशी पढ़ाई के रिशाब में अपने विदेश नीटी भूल रहे हैं अपने संसकार छोड़ रहे हैं दन्यवाद एक और कविता हमारे सामने आई है वो भी हम आपको बताएंगे यहाँ पर दिखाएंगे लेकिन हमारे पास फेस्बुक पर भी कई प्रतिक्रा आने लगी है वो प्रतिक्रा भी हम आपके सामने लेकर आ रहे हैं साथ साथ मैं आप स्क्रिन पर कुछ आकड़े कुछ कारटून वो भी हम आपको दिखा रहे हैं और ये कारटून के साथ-साथ ये कविता के कुछ शब्द है कि माक के माथे की रोनक मेरे नाम के सर्ताज है पिता बाजार में हर चीज अपने अपनी लगे जब संग है पिता अपने गुल्षन में भारे सजा मुझ फूल को महकाया है जिंदकी के काटो पर सक्त पर मेरे लिए नाजुक हो है पिता आप एहसास है संविदना है गालों पर पप्पी है पिता मेरे सरारतों में अपने अपना बच्पन देख मुस्कराते है पिता मा फिर भी रो देती है पर बेटे के सामने ना रो सके वो है पिता वो है पिता अगले कॉलर के पाथ चलते है आप भी कॉल करके अपनी बात को रख सकते है अपने पीता को आज याद करके कुछ दुनिया को इसका मार्ग दर्शन कर सकता है जहिन सर जी मैं प्रमोंट कुमार बोलना हूं कौन दूर से बोलिए सर जी एंपियस वालों का जो न्यू कमिशन स्केम 2004 से सरकार ने बंद रखती हम आपको यहाँ पर कुछ फिल्मी शॉट भी आज दिखाने वाले हैं उन में से एक यह आपके सामने जमाना बदल गया है जिन्दकी बदल गई हमारी उम्र के लोग याद करें कैसे बेकार के रिष्टों और बंदनों में उजे रहते थे हम लोग बाप के चेरे में इश्वर देखते थे हुआ माँ के चन्नों में सोट दिखाई देता थे लेकिन अब लोग समझधार हो गए है आज की पीड़ी बड़ी होश्यार और प्रैक्टिकल हो गई है उनके लिए हर रिष्टा है एक सीड़ी की तरा है जिस पर पाउं रख करके वह आके निकल जाते हैं और जब उस सीड़ी का कोई समान नहीं रहता है तो उसे घर के टूटे कुर्सी मेज टूटे फूटे भरतन भड़े बुराने कपड़े कल के पार की तरह रतिस समझकर किसी कबाड़ खाने में फेट देते हैं अगर यह परिवार की स्थिति है भागबान फिल्म का यह शीन है में लोगों को जरूटे जीवन सीड़ी नहीं पेड़ है यह मानकर उसको हमेशा सूचिए रिस्तों को देखिए सीड़ी की तरह केवल रिस्तों को उपर छोड़ कर नीचे छोड़ कर उपर चलते जाएंगे तो एक दिन फिर से नीचे उतरना होगा और फिर वही रिस्तों की खोज करेंगे जो कभी छोड़ चुके हैं अगले को दर के पार चलते हैं जहिन बोले बोलिये क्या करना चाहते हैं कि माबाब बिचारे लड़के के जिंदा होते हुए वरद्धा आश्रम में जीवन काट रहे हैं उनके लिए लड़का जिंदा उपर चला गया हो बराबर है माबाब फून के आश्रम उपर लड़की हैं अब धर्म निबाती हैं लड़कों को तो सीखना चाहिए हम यहाँ पर परिणाम दिखाते हैं कि ऐसा होता रहा तो क्या परिणाम होंगे देखिए सामाजिक धाचा बिखर जाएगा माता पिता पूरे परिवार में एक वट वरक्ष के तरह होते हैं जिसकी छाओ में हर कोई राहत और सुकून महसूस करता है अगर उन्हें पूरा सम्मान नहीं दिया जाएगा और अनादर किया जाएगा तो इससे उनके अंदर शोब की भावना उत्पन हो जाएगी जिससे सामाजिक धाचा बिखर सकता है युवा पीडी संसकार विहिन हो जाएगी बच्चों के अंदर संसकार और अनुशाशन अपने माता पिता से सीखने को मिलता है अगर युवा पीडी उनकी बातों के उपर अमल नहीं करेगी उनके अंदर अनुशाशन हिंता की भावना उत्पन हो जाएगी जो आगे चल कर अपराधी और बेविचारी बन जाएंगे समाज में अराजकता का मोहल बन जाएगा माता पिता बच्चों के प्रथम गुरू होते हैं उनी से बच्चे सब कुछ सीखते हैं और किसी प्रिकार की गलती पने पर कोई भी व्यक्ती सबसे पहले उनके माता पिता से ही शिकायत करता है ऐसे में अगर बच्चे पित्रत्व धरम को भूल जाएंगे तो दूसरे समाज में हर कोई खुद ही बच्चों को डाटना पितना शुरू कर देगा समय से पहले बुजूर्गों की मौत हो जाएगी अपने तुछ लाब के लिए आज यूवा पीडी अपने बुजूर्ग माबाप को घर से निकाल दे रही है इससे वे व्रद्ध आश्रम में रहने पर मजबूर हो रहे हैं जहां पर उनकी सही तरीके से देखभाल नहीं हो पाती है अपने अंग पर बल्यान परुकिश के अपने जूर्द के जाने के लिए पैसे एकता क分享 पर марव भीटियों कि लिए कि चोती से बड़ी करते हैma मीन बच्पास इसको पाला है और इस बच्ची को आप आगे ही आच्छी तरसे पालने के लिए हाज जोड़के आगले इंको करते हैं तो आइसे जमान इनी पिता जी को कैसा क्या भूल सकते ही है यह आइसे संस्कूल तो हमको पसंद नहीं लेकिन आजकाल तो देख रहे हैं तो जितने इतने बढ़ा हो जाते है यह बहा कर लेते हैं तो मापाप को आइस में रखता है कि मापा पर बोज बनते गए तो एक मैं आब इस सवारी जो बच्चे हैं उन्हों के अधुए संदेश देना चाहता हूं कि आपने कमाई इस इतनी भी हो लिकिन अपने मापाप ने याप उनको छो मैं ये बोलना चाहता हूँ, आप दिल्ले मुद्ध उठाते हैं, हाँ, अरे, ये बोलना, अगले को दर्शे बात करते हैं, जहिन सर, मैं तर्शे राजस्कुमार सर्मा बोल रहा हूँ, और सर, मैं तो आपको धन्यवाद देना चाहूँगा कि जो आपने जो आज ये मुद्ध उठाया है, बिल्कुल, जो बहुत ही सार्थक मुद्ध उठाया है सर, और हकिकत यही है सर, कि आज की जो युवापेड़ है, वो अपने मापाप को एक बोज, एक बढ़न समझ रही है, और आज की जो युवापेड़ी है, वो पाशात्या की तरफ चोड़ी जा रही है, और जब कि सर, हमें ये भोलना चाहिए, कि हम एक भारत्मा की संतान है, उस भारत्मा की, जहाँ पे माप, बाप, गुरू, भगवान के समान दर्जा दिया गया है, और मैं सर, मालिक भगवान से यह दास कहूँगा, कि आज की युवापेड़ी को सद्बूदी दे, तो वो पाशात्या संस्क्रिटिक को ने दोर करके, अपने माता पिता की तनमन से सिवा करे, जै हिन, जै भारत्स है, अगले कोलर, जहिन, अब भी अपनी बात को कह सकते है, MMS देखते हैं कि क्या कहता है MMS, मेरी तरफ क्या देख रहा हूं? हम दोनों तो पहले से ही परिशान है, एक बड़ी शहर में इतनी महेंगाई में रहना, तुम लोग तो जानते हो ना, और तीन चार साल में, बेटी की शादी होने वाली है, उसका क्या होगा? बाकई, इस तरफ पॉसिबल, भाया, मैं तो डेफरेंटली मॉम डाट को अपने साथ ले जाता, लेकिन इन अभी काम पे जाती है और, फेर, नहीं रहे बापा, पहले जाके ऑफिस में पिसो, उसके बाद में घर आके साथ ससुर के नखरे सो, मुझसे नहीं होगा, बाई, मैंने तो अभी अब इपनी जिन्दकी शुरू की है, वैसे भी मेरी हालत बदली है, हर ग्यारा माइने में मुझे घर बदलना पड़ रहा है, करन तुम ही उन्हें लेकर क्यों नहीं चाहते, जिसे तुम्हारे की देखबाल हो चाएगी और उनकी भी, मैं खुद को नहीं समाल सकता, उन दोनों को कैसे समाल हूँगा, ये बच्चों ने बड़ी देर लगा दी अपना फैसला सुनाने में, जरूर उन लोगों में जगड़ा हो रहा होगा, कि कौन पहले हमें अपने घर ले जाएगा, हाँ, ये हो सकता है, कुछ सोचा है, क्या करना है? करना क्या है, किरन, माम और डट को अपने साथ लेकर जाना होगा, यहां पर उनका कौन है? देखो आजय, बरसों से हम लोग अपनी लाइस्टायल जीते आ रहे हैं, अब, अब अचानक, नई शुरुवात करना कोई मजाख है? एक मिनिट, एक मिनिट, क्या ऐसे नहीं हो सकता कि मामी डाड़ी यहीं रहें, और जिससे जो हेल्प हो सके हो करते, यह क्या कह रही हो भाबी, डाड और हेल्प, he'll never accept. एक आइडिया है, इसा करते हैं कि भाईया, आप मामी को अपने साथ ले जाएं, और मैं पापा को ले जाऊंगा, फिर छे महीने बाद पापा रोएत यहां चले जाएंगे और मामी करनगे हैं, इस तरह वो हम सब के साथ रह भी पाएंगे, और किसे भी ज्यादा बॉर्डन भी नहीं पुरेंगा, क्यों, कैसे लगा आइडिया? एक दम फ्लॉप आइडिया, भाईया. आप लोग अच्छी तरह से जानते हैं कि मॉम और डैड एक दूसरे से अलग होने के लिए बिलकुल राजी नहीं होंगे. यहीं तो मेरे हस्बन के आइडिया का में पंच है. ना ही ममी पापा एक दूसरे से अलग रहने को राजी होंगे, ना हमारे साथ आखे रहेंगे. बात वहीं की वहीं खाती. एक्जाक्ले. वेरी गुड. वो अपने करवे खुश और हम अपने. यह देखें कि बच्चे जब बाप की अपने पालने की या उनको अपने साथ रखने की नवबत आती है तो क्या कितनी देर में फैसला सुनाते हैं और फैसला भी ऐसा हैं जो शड़ियंतर के तहित उनको अपना निरने बदलने के लिए मजबूर करें. या या ऐसे आज के परिवार की स्थिति हो गई है या आज की पीड़ी इस प्रकार से सोचने लगी है एक माबाप मिलकर दस दद बच्चों को पालते हैं लेकिन दस बच्चे मिलके एक माबाप को क्यों नहीं या आज का सवाल है कॉलर के बाद चलता है. जहिन जहिन हम तुहिता पांडे चांथी से बोल रहे हैं. बोलिये. पताया नहीं जाएगा. तो कहां से सिखेगा या या युवार पे तुझर हमारा बच्चा. धन्यवाद. धन्यवाद. अगले कॉलर के पाद चलते हैं. जहिन, बोलिये. अलो सर, नमस्कार. नमस्कार. सर, आप चैनल पे आप इतना लाइब दिखाते हो, सर, आपके उपर कोई भी एक्षिन यू उठाता है? इसकी चिंता मत करिये, यह सब कुछ सोचके आते हैं. सर, असी है कि बिल्कुल आप लाइब दिखाते हो, एक दम. किरियर दिखाते हैं आप. तो आपके उपर कोई तो कोई एक्षिन उठाता है, यह सोचकर आगे नहीं बढ़ना होता है. संगर्ष के बाद यह का परणाम क्या होता है, इसको देखकर आगे चलना होता है. और इसलिए सच के लिए कभी सच बोलने इसलिए कभी डरना नहीं, और जब राष्ट वाद के लिए हमने आवाज बुलंद की है, केवल चैनल नहीं देश नमबर एक बनाने का मिशन लेकर आगे बढ़े है, तो ओ साथ देता है, यह बिजनेस नहीं मिशन है, यह मान कर हम इ पूछा इसके लिए, लेकिन आप सब का सुबा शिरवाद है, कि हम सही दिशा में जा रहे हैं.